नमस्कार दोस्तों, मैं A.S. चोहान जीके राजिस्थान के यूटूब चैनल पर आपका सौगत करता हूँ पिछले कुछ दिनों से स्टूडेंस के फेस्बुक और बाचसब पे कमेंच्स आने लग रहे हैं वो दिसा के बारे में जानना चाहते हैं, वो जानना चाहते हैं कि इतनी सारी विकैंसीस हमारे सामने हैं, मैं अपनी सफलता को कैसे सुनिश्चित करूँ इसके लिए दोस्त मुझे एक कहानी याद आने लग रही है, कहानी उन्दनों की है दोस्त, ऑस्टेलिया में इंडिया और आस्टेलिया का मैच चला है जैसा कि आप देख पा रहे हैं आस्टेलिया में जो किर्केट की पिछ होती है जो फिल्ड होती है पिछ बली फास्ट होती है वहाँ पर दोस्ट फास्ट वॉलर का दबदबा रहता है एक बेस्ट वेन थे एस एन दास करके वो वहाँ पर बैटिंग करने लग रहे होते हैं यहाँ पर दोस्ट नौजोट सिंग सिद्धू और सुनील गवास का कमेंटी करने लग रहे होते हैं एस एन दास टेश्ट वेच के बहुत अच्छे बल्लेबाज थे यह बैटिंग कर रहे होते हैं तबी दोस्ट नौजोट सिंग सिद्धू एस एन दास के लिए बोलते हैं कि यह दुनिया के सबसे अच्छे टेश्ट बल्लेबाज आपनिंग कर रहे हैं बैटिंग कर रहे है सुनील कवाशकल पलत करके नौजोच Sinh Siddhu से एक प्रिस्द में कुष्चन पूछते हैं कहते हैं आपने एसे इंदास को दुनिया का सबसे अच्छा टेस्ट ऑपनर कैसे बता दिया पलत करके नौजोच Sinh Siddhu जबाब देते हैं ध्यान से सुनियेगा वो कहते हैं SN दास को पता है कि किस बॉल को उन्हें बैट से खिलना है किस बॉल को उन्हें पैड यान की पैल से खिलना है और किस बॉल को खाली छोन देना है पीछे बिकिट के पीछे जाने के लिए दोस्त कहानी वही कहानी एक एप्रोच की, कहानी एक दिसा की जैसा कि आपने देखा होगा कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो बहुत जल्दी सेलेक्शन ले जाते हैं कुछ ऐसे स्टूडेंट्स होते हैं जो बला ठुक पीट के सेलेक्शन लेते हैं दोस्त मैं बताने जा रहा हूँ कहानी वही है एक किरकेट के बल्ले बाज की तरह ही कहानी है कहानी है एक एप्रोच की, कहानी है एक दिसा की अपने लक्ष को पाने के लिए आपके पास एक एप्रोच होनी चाहिए, एक दिसा होनी चाहिए दोस्त इसके लिए आपको तीन बातों को याद रखना है तीन बातों को याद लखना है पहली बात है कि आपको किसका अध्यन करना है किस चीज का अध्यन करना है जिससे आपकी सफलता आसान हो जाए दूसरी आपको किस चीज का अध्यन नहीं करना है किस चीज का अध्यन नहीं करना है बुक्स में या यूटूब के कई चैनल पर बहुत साले एजसे मटेरियल प्रोवाइड कराए जाते हैं जो आपके एग्जाम के लिए कते इंपोर्टेंट नहीं है तो उनसे आप बचेंगे दोस्त इसके लिए आपके पास समय का आभाव रहता है समय की कमी रहती है समय को भी बचा ले जाएंगे एक सही दिशामे जाएंगे तीसरी और सबसे इंपोर्टेंट बात है आपको यार कहां अध्यन करना है कहां अध्यन करना है कौन सी एक ऐसी विशावश्तू है जो दोस्त आपको सटीक ललनीती के साथ आपको सफलता दिलाने में आपकी क्या करेगा मदद करेगा मुझे पूरा विश्वास है दोस्त इसको आप समझ रहे होंगे अब आप ध्यान से सुनिएगा आप वीडियो के आखरी में दोस्त आपको एक बहुत अच्छी बात बहुत अच्छा धमाका देकर के जलू जाओंगा जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्त आपके सामने विकैंसी की क्या है दोस्त भरमार है और SSB आपके पास लेकर के आया है बहुत सारी विकैंसी को जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोस्त देखे आपके सामने बहुत सारी विकैंसी से इतनी सारी विकैंसी है कि आपको दोस्त अपने प्रदेश के या देश के हजारों लाखों युबाओं के मन में एक उम्मीद जागी है एक उम्मीद जागी है अपने आपको साबित करने की एक उम्मीद जागी है समाज में अपनी प्रितिष्टा बनाने की ताकि समाज में भी उनका क्या हो सके नाम हो सके अगर दोस्त आपके पास सही रलनीती है सही दिसा है तो निश्चित है आप क्या होंगे सफ़ल होंगे देखें दोस्त आप देख पा रहे हैं आपके सामने विकेंसीस है पुस्तकालया ड्यक्ष ग्रेट ठर्ड है यहाँ एक्जाम की संभाविट डेट देख रखी है दोस्त उननीस नो दोहजार बीस ऐसे ही तमाम विकेंसीस आपके सामने है यह दोस्त पीडियाप में आपको मिल जाएगी टेलीग्राम पर अगर यहाँ पर आप इस पस्ट नहीं देख पा रहे हैं तो देखेंज दोस्त बहुत सारी विकेंसी है आपके सामने एक बहुत बड़ी विकेंसी है वो विकेंसी है दोस्त किसकी पचवार की एक पचवार की विकेंसी है जिसकी संभाविट डेट है दोस्त 28 फर्वरी जैसा कि आपको यार देखने में लग रहा होगा कि अभी तो एक्जाम के बहुत दिन है एक्जाम के बहुत दिन नहीं है दोस्त अगर आप कामियाभी कैसे पापाएंगे यहाँ पर आप देख रहे होगे बहुत सारे फॉर्म पले हुए हैं लगबख पच्वार में 10 लाग के एराउंड फॉर्म पले हुए हैं दोस्त और आपके साथ अभी जुलाई से लेकर के यहन की दोस्त फरबरी के 28 दिन आपके पास समय है परियाप्त समय है लेकिन परियाप्त समय उसके लिए नहीं है कि आप यहां वहां बचकते रहेंगे कम अध्यन करेंगे और आपको सफलता मिल जाएगी ऐसा बिलकुल नहीं होगा जब आप एक सतीक रुणीती के साथ अध्यन करेंगे सही मालग दरसन में अध्यन करेंगे तो निश्चित है आपको क्या मिलेगी दोस्त सफलता मिलेगी अब आप देख पा रहे होंगे इसके अलाबा भी बहुत सारी विकैंसी निकली हैं देखे दोस्त मैं आपको बता देता हूँ सिक्षा बिवाग में यानकी रीट के एक्जाम में कल के न्यूज पेपर में आपने देखा होगा सिक्षा बिवाग में यीवी दोस्त 20,000 विकैंसी के अलाबा कुछ और 34,000 भी नई विकैंसी आने वाली हैं आपके कुछी महिनों में इसके लिए आपको कुछ नहीं करना है यार इसके लिए आप क्या करिये दोस्त इसके लिए आप एक दिशा का निधार करिये कि मुझे एक किस चीज की तयारी करनी है और उसके लिए आप एक सतीक रनीति के साथ अभी से लग जाए अभी से अध्यन करना प्रारम कर दीजे दोस्त और इसके अलाबा सतीक दिशा देने का कम इसकी जुम्मेदारी इस संस्था की है इस आपके यूटूब चैनल की है ये आपको बहतर है मैंने कहा था आपको मैं धमाका देने जा रहा हूं आपको सही रनीति की को लेकर सही दिशा को लेकर ये जीके राजिस्थान चैनल आपका पुरी तरह से मार्ग रसन करेगा यहाँ पर धीरे-धीरे आपको दोस्त PDF प्रवाइड किया जाएंगे कुछ बीडियो प्रवाइड किया जाएंगे जिससे आप सही मार्ग रसन पर जाएंगे कहीं यहाँ-वाँ भटकने की जरूरत नहीं है आपको एक सही राष्टा मिलेगा जो आपको लक्ष तक पहुँचाने में कामियाभी देगा अब देखिए दोस्त यह बिकेंसी की जो संभावित डेटाई है इसका लक्ष क्या होता है यह स्टुडेंस के सामने क्यों रखी जाती है आप इस शीच को ध्यान से सुनिए मैं एक बहतरीन बात आपको बताने वाला हूँ देखें दोस्त आपके यहाँ पर कुछ स्टुडेंस ऐसे भी होंगे जिनने साइक्लोजी पहर की होगी साइक्लोजी में एक मनुविज्यानिक थे जिनका नाम है दोस्त एड़वड ली ठॉंडाई इन्होंने एक दोस्त उद्दीपक अनक्रिया का सिधान दिया था जिसको कहा जाता है इस्टूमलस रिस्पॉन्स थ्यूरी यानि कि इसी को कहा जाता है ऐसाव थ्यूरी अब देखें यह सिधान ताप से क्या कहता है यह सिधान ताप से कहता है किसी भी क्रिया के करने के लिए हमारे सामने उद्दीपक होना चाहिए हम उद्दीपक के पिरती एक क्रिया करते है जिसको कहा जाता है क्या अनक्रिया इस सिधान का कहने का मतलब था उद्दीपक क्या होता है दोस्त उद्धीपक को कहते ही है हम क्या लक्ष लक्ष मतलब जिसके लिए ऐसी भिसेवस्तू जिसके लिए हम किरिया करते हैं जिसको पाने के लिए हम किरिया करते हैं उसी को कहा जाता है लक्ष उसी को कहा जाता है क्या उद्धीपक अंक्रिया क्या होती है अनक्रिया जिसके प्रति क्रिया की जाए उसी को कहा जाता है अनक्रिया अब समझे इसको आद को उद्दीपक क्या है लक्च क्या है इसका कहने का मतलब था ठॉंडाइक का अगर हमारे सामने उद्धीपक ही नहीं होगा कोई लक्च ही नहीं होगा हम कभी भी कोई किरिया नहीं करेंगे अब देखे यहाँ पर विकेंसीज की जो संभाविट डेट लाने का लाने के पीछे का रीजन क्या है रीजन है स्टूजेंट के मन में अब आ गया है क्या एक उद्धीपक आ गया है क्या एक लक्च अब जब आपके सामने एक उद्धीपक होता है एक लक्च होता है यह किरिया करने के लिए आपको मजबूर करता है क्यों मजबूर करता है क्योंकि दोस्त आपके सामने लक्ष को देखकर आपके अंदर जाकता है एक जोस एक जोस जाकता है मन में एक आग लगती है कहने का उस है दोस्त आपके लिए जाकता है एक क्या मौटिवेशन दोस्त मौटिवेशन का तात्पर जैसे ही आपके पास एक motivation मिल जाता है दोस्त इससे आप लक्ष प्राप्ति करने के लिए एक जोस आ जाता है आपके अंदर और यही मैन मकसद होता है किसी भी आयोग का exam को लेकर के एक calendar जारी करना ताकि student के लिए एक जोस आ जाए उस उद्धीपक को उस लक्ष को प्राप्त करने के लिए अगर दोस्त आपके अंदर आप अधिगम कर रहे हैं कोई उद्धीपक कोई लक्ष पाना चाहते हैं अगर आपके अंदर motivation नहीं है तो निश्चित है आप लक्ष को नहीं पापाएंगे अगर आपके अंदर एक motivation है एक जोस है, एक जुनून है, एक मन में आग लगी हुई है तो निश्यत है आपके लिए जो लक्ष प्राप्ति होगी, वो क्या होगी, सुनिश्यत होगी दोस्त यही मैं आप, आपको मैं क्या करूँगा दोस्त इस चैनल पर कोई एक ऐसी मोरे पास जरी बोटी थोरी ना है, तो आपको मैं पिला दूँगा, आप लक्ष को प्राप्त कर जाएंगे नहीं, आपको मैं लेकर के आऊंगा, एक मोटिवेशन को लेकर के आऊंगा, एक जोस एक उम्मीद जगाऊंगा आपके अंदर, जिससे आप सफलता को सुनिश्चिक कर पाएंगे दोस्त अब देखिए, आपको कुछ नहीं करना है यार, आपको मेरे साथ बने रहना है आपके पास परियाप समय है, और परियाप गाइड करने के लिए मैं यहाँ पर हाजिर होई गया हूँ दोस्त और आप से फिर्ट दिन हमारी मुलाकात होगी बहुत जल्ले, कुछ वीडियो के लिए, पीडियाप के लिए, सारी चीज़े होगी दोस्त जो भी आपको चाहिए है, आप कमेंट्स में करिए, आपको सारी चीज़ें प्रोवाइड कराएं जाएंगी दोस्त आप देख पा रहे हैं, यह सारी विकेंसिस थी, एक थोड़ा सा छोटा सा वीडियो लाने का मैरे मकसद यह था कि मैं हम और आप एक दूसरे के सामने रूबरू हो जाएं ताकि आगे की हम लोग क्या एक पिलानिंग कर पाएं एक पिलानिंग के तहर्त हम लोग क्या कर पाएंगे, अपने आपको साबित कर पाएंगे समाज में, एक लक्ष को प्राप्त कर पाएंगे चलिए दोस्त देखिए आपकी मुलाकात हमारी डेली होती रहेगी आपको कुछ नहीं करना है याँ चैनल को पिलीज सब्स्राइब करिए लाइक करिए, कमेंज करिए कि आपको क्या चाहिए मैं बादा जबता हूँ, आपको जो चाहिए है दोस्त मैं आपको लेकर के आऊंगा सिच्छक संबंदी आपकी रणनीती के लिए आपको लक्ष को प्राप्त के लिए सारी स्वामिक्दिया हमारे पास है और निश्यत है आपके पास लेकर के आऊंगा चलिए दोस्त आपकी वर हमारी मुरा कात होगी तब तक दोस्त आप अपना और अपनों का ख्याल लखिए दोस्त चैनल को सब्सक्राइब करना है, लाइक करना है, कमेंट्स करना है, और से एर करना है मैं इसी उमीद के साथ आपसे बिदा करता हूँ कि दोस्त आपको मेरी बाते समझाई होगी और देवस्त बहुत ही जल्द आपसे हमारी अंगली भी मुलाकात होने वाली है तब तक के लिए दोस्त थैंक्यू धन्बाद नमस्कार दोस्त